हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है फॉन्ट। तो फॉन्ट क्या होता है? हम जब भी एम एस वर्ड यूज़ करते हैं तो हमको तरह तरह के अक्षरों की ज़रूरत होती है, कभी आड़े टेढ़े, कभी सीधे, ऑफिशियल, है ना। तो ये अक्षरों की बनावट जो होती है वही फॉन्ट कहलाता है। ठीक है, यहाँ कोने में हमको ये पूरा एक पैनल मिल जाता है जिसके अंदर हमको बहुत सारी फॉन्ट का कलेक्शन मिल जाता है। यहाँ से हम हमारे लिए, हमारे डॉक्यूमेंट्स के लिए जो सबसे सूटेबल फॉन्ट हो वो हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ हज़ारों तरह के फॉन्ट मिलेंगे, पर हम ऑफिशियल कामों के लिए कुछ सिलेक्टेड फॉन्ट ही यूज़ करते हैं। जैसे कि ऑफिशियल अगर गवर्नमेंट ऑफिस का काम है और छोटा-मोटा लेटर लिखना है तो हम एरियल या कैलिब्री यूज़ करेंगे, है ना। और हमें बड़े-बड़े डॉक्यूमेंट्स यानी अखबार जैसे कुछ बनाने हैं तो हम टाइम न्यू रोमन और इस तरह के जो सेरिफ फॉन्ट कहलाते हैं वो यूज़ करेंगे। ठीक है, इसके अलावा भी हमको कभी लेटर हेड या इस तरह से बनाना होता है तो हम इम्पैक्ट या फ्यूचरा नाम से फॉन्ट आते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ठीक है, तो इसके लिए मैं अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि कौन सा फॉन्ट कब काम में लिया जाता है। ठीक है, तो वो कंसेप्ट आपका उसमें क्लियर हो जाएगा। अभी हमको ये समझना है कि इसमें हमारे पास और क्या-क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो ये हो गया आपके फॉन्ट का कलेक्शन। यहाँ पे आपके वो सारे फॉन्ट मिलेंगे जो आपके कंप्यूटर में हैं। अगर आपके कंप्यूटर में कोई फॉन्ट नज़र नहीं आ रहा है, मतलब आप कोई फॉन्ट यूज़ करना चाह रहे हैं और वो इस लिस्ट में नहीं है, तो हमको वो इंटरनेट से डाउनलोड करना पड़ता है। इसको बंद करते हैं। ये हमने देख लिया कितने तरह के हमारे पास फॉन्ट हैं। अब आगे चलते हैं हम, अगला पॉइंट है इसका साइज का। यहाँ पे एक स्केल दे रखी है जिसमें छोटा सा साइज है 8 और बड़े अक्षरों के लिए साइज है 72 यानी 72। इस स्केल में से हम कोई भी साइज सिलेक्ट करेंगे तो वो हमारे टेक्स्ट का बन जाएगा। इस लिस्ट में से हम कोई भी साइज सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए हमको ये हमारे पास एक डमी टेक्स्ट ले रखा है मैंने। ठीक है, इसका साइज मुझे ऑफिशियल साइज करना है 12 का, तो मैं यहाँ से 12 सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैं इस टेक्स्ट को दो टुकड़ों में तोड़ लेता हूँ। अगर मुझे नीचे वाले टेक्स्ट का कोई और साइज करना है तो मैं यहाँ से जाऊँगा और कोई और साइज, जैसे मुझे ये 14 का साइज रखना है तो मैंने इसको 14 का साइज रख लिया। इस तरह से हम हमारे पास दो अलग-अलग साइज हो गई, ये 12 का और ये 14 का। तो इस तरह से हम फॉन्ट के साइज को बड़ा छोटा यहाँ से कर सकते हैं। फॉन्ट का साइज छोटा बड़ा करने के लिए एक और ऑप्शन दे रखा है, ये दो छोटे ए दे, दे रखे हैं आपको, है ना, जिसमें एक की तरफ, एक में ऊपर की तरफ तीर लगा हुआ है, एक में नीचे की तरफ तीर लगा हुआ है। तो सिंबल से ही पता चल रहा है जिसके ऊपर ऊपर का तीर लगा है वो फॉन्ट की साइज को बढ़ाने के लिए काम में लिया जाएगा और जिसके पास नीचे की तरफ वाला तीर है वो है डिक्रीज करने वाला, साइज को कम कर देगा ये। तो इनके नाम है, एक है ग्रो फॉन्ट और दूसरा है श्रिंक फॉन्ट। इनसे भी हम वही साइज का बड़ा छोटा करने का काम करते हैं। इनसे फायदा ये होता है कि हम हमारा जो अनुपात है, इन दोनों के बीच में अंतर है, ये दोनों साइज सेम नहीं है, तो हम इनका एक साथ साइज बढ़ाना चाहें और दोनों का अंतर भी बना रहे, उसके लिए हम ये वाला ऑप्शन यूज करते हैं। अगला ऑप्शन है चेंज केस। यहाँ पे हमको बहुत सारे सुविधाएं मिल जाती हैं। सेंटेंस केस का मतलब होता है वाक्य के अनुसार ग्रामर चेक करके उसका केस लगाना। केस का मतलब होता है बड़ी एबीसीडी या छोटी एबीसीडी। अगर हम सेंटेंस केस की बात करेंगे और यहाँ पे इस लाइन, पहली लाइन में देखिए सारी चीजें छोटे अक्षरों की हैं। अगर मैं सेंटेंस केस ऑप्शन यूज करूंगा तो इसका पहला अक्षर तो कैपिटल हो जाएगा, बाकी सारे स्मॉल ही रहेंगे। ठीक है, ये होता है सेंटेंस केस। अगला केस है लोअर केस। लोअर केस मैंने बताया ही आपको कि केस का मतलब बड़ी एबीसीडी या छोटी एबीसीडी, तो लोअर केस क्या होगा, छोटी एबीसीडी। ठीक है, तो छोटी एबीसीडी में कन्वर्ट करना हो, जैसे नीचे का टेक्स्ट मेरा पूरा बड़ी एबीसीडी का है, तो इस पूरे टेक्स्ट को मैं सिलेक्ट करके और लोअर केस पे अगर क्लिक कर देता हूं तो सारा का सारा टेक्स्ट अपने आप छोटी एबीसीडी में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला केस जो है वो अपर केस है, नाम से ही पता चल रहा है, यानी कि बड़ी एबीसीडी में कन्वर्ट करना हो तो हम अपर केस यूज करेंगे। ठीक है, मेरा पूरा ही टेक्स्ट छोटी एबीसीडी में कन्वर्ट हो गया है। अब मैं चाहूं तो मैं ऊपर वाले टेक्स्ट को बड़ी एबीसीडी में अपर केस के माध्यम से कन्वर्ट कर सकता हूं। तो ये हो गया अपर केस। अगला ऑप्शन है कैपिटलाइज्ड ईच वर्ड, यानी कि हर शब्द के पहले अक्षर को कैपिटल करना हो तो हम ये वाला ऑप्शन यूज करते हैं। ठीक है, मतलब अगर मैंने कोई टेक्स्ट सिलेक्ट करके इस पे क्लिक किया तो जितने भी शब्द थे, यानी इफ एक शब्द था, है ना, उसका पहला अक्षर कैपिटल हो गया, यू एक शब्द था उसका पहला अक्षर कैपिटल हो गया। ठीक है, इस तरह से हमको कभी-कभी एक साथ बहुत सारे नाम लिखने होते हैं और नामों में क्या होता है ग्रामर्स के हिसाब से पहला अक्षर जो होता है वो कैपिटल होता है। तो ऐसा हमें कुछ करना हो तो हमें ये वाला ऑप्शन कैपिटलाइज्ड ईच वर्ड काम आता है। अगला है टोगल केस। टोगल केस जिस तरह से लिखा हुआ है, टी कैपिटल होना चाहिए था पर स्मॉल है, और ओ स्मॉल होना चाहिए था और कैपिटल है, मतलब ये उल्टा पुल्टा है। ठीक है, मतलब बड़े को छोटा और छोटे को बड़ा करने के लिए ये वाला ऑप्शन यूज करते हैं। अगर हम गलती से बड़ी एबीसीडी वाली शब्द के शब्दों को छोटी एबीसीडी में टाइप कर देते हैं और छोटी एबीसीडी के अक्षरों को गलती से बड़ी एबीसीडी में टाइप कर लेते हैं, तो हम सिंगल एक क्लिक से वापस से हमारी गलती को सही कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि अभी हमारे यहाँ पे पूरे सेंटेंस में पहला अक्षर सबका कैपिटल है और बाकी सारे अक्षर स्मॉल हैं। अगर मैं टोगल केस क्लिक करता हूँ तो जो छोटा था वो बड़ा हो गया है और जो बड़ा था वो छोटा हो गया है। तो ये था आपका चेंज केस। अगला पॉइंट है क्लियर फॉर्मेटिंग। क्लियर फॉर्मेटिंग मतलब हमने बहुत सारे फॉर्मेट कुछ लगा दिए हैं और हम भूल गए हैं कि हमारा मेन टेक्स्ट क्या था या, या मेन स्टाइल हमारी क्या थी, या फिर हमको रीसेट करना है। ये फॉन्ट की स्टाइल को रीसेट कर देता है। ठीक है, मतलब अगर हम इसको एक क्लिक कर देंगे तो जितने भी फॉन्ट की साइज वगैरह और फॉन्ट के नाम वगैरह हमने चेंज किए थे वो सारे के सारे चेंज हो गए हैं। पर इसमें ध्यान देने वाली बात यह है, इसमें केस चेंज करने का कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, केस तो आपको यहाँ से ही चेंज होएगा, जो के, चेंज केस का ऑप्शन है। ठीक है, यहाँ पे हम वापस से इसको सेंटेंस केस कर देते हैं। नॉर्मली सारा जो हमारा डॉक्यूमेंट होता है वो सेंटेंस केस के अंदर टाइप होता है, ताकि पहला अक्षर फुल स्टॉप के बाद जो भी अक्षर आएगा वो कैपिटल होगा। ठीक है, यहाँ पे भी देखो एक फुल स्टॉप आया, उसके बाद एक सी जो है वो कैपिटल हो गया। ठीक है, इस तरह से सेंटेंस केस जो है वो हमारा नॉर्मली सारे डॉक्यूमेंट्स में लगता है। अगर हमको कोई स्पेशल केस लगाना होता है तो हम बाकी सारे केस यूज करते हैं। और इस तरह से हम रीसेट फॉर्मेटिंग भी करते हैं। क्लियर फॉर्मेटिंग का मतलब है रीसेट फॉर्मेट करना। ठीक है, हमने अगर बहुत सारे फॉर्मेट लगा दिए हैं, यानी फॉर्मेट यानी बहुत सारी स्टाइलें हमने चेंज कर दी हैं इसमें, अब हम चाहते हैं कि हमसे गड़बड़ हो गई है, हम रीसेट करना चाहते हैं, हमारा जो हमने चेंजेस किए हैं वो ना हो, वापस से पहले जैसा हो जाए, तो हम रीसेट फॉर्मेटिंग करते हैं और हमारा टेक्स्ट पहले जैसा ही हो जाता है। अगला ऑप्शन इसमें बोल्ड। बोल्ड क्या करता है, जैसे अगर मैं इस सेंटेंस को, इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करूं और बोल्ड पे क्लिक करूंगा तो ये इसको डार्क कर देगा, थोड़ा सा इन दोनों टेक्स्ट में अंतर आ गया है। ठीक है, ये जो है वो गाढ़ा गाढ़ा सा लिखा हुआ है, जैसे हमने दबा के पेन से लिखा है, यानी कि मोटा मोटा हो गया है। ठीक है, तो आपको मोटा मोटा जाड़ा जाड़ा सा लिखना हो तो हम बोल्ड ऑप्शन यूज करते हैं। ठीक है, जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो ये ऑरेंज कलर में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब अभी बोल्ड आपका सिलेक्टेड है और आप अगला भी कुछ भी सेंटेंस लिखोगे तो वो बोल्ड में ही टाइप होएगा। ठीक है, इस तरह से हम बोल्ड ऑप्शन को यूज करते हैं। अगला है इटैलिक। अगर किसी में आप इटैलिक लगा दोगे तो वो तिरछा तिरछा लिखा जाएगा, आड़ा करके लिखना हो, स्टाइल कुछ हमको एक सेंटेंस अलग से दिखाना हो कि ये कुछ स्पेशल है, है ना, तो हम आड़ा आड़ा करके लिख देते हैं इसको।
अगला ऑप्शन है इसमें अंडरलाइन यू, ठीक है, इसमें अंडरलाइन लग जाती है। कोई इंपॉर्टेंट होता है तो हम अंडरलाइन लगा देते हैं, और कोई हमको ऐसा दिखाना होता है कि ये फिल इन the blanks है और फिल इन the blanks के अंदर क्या आएगा तो टेक्स्ट भी भरा हुआ होना चाहिए, तो भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। वो कैसे? इसमें अंडरलाइन के भी बहुत सारे टाइप हैं। यहाँ पे अंडरलाइन के पास एक छोटा सा तीर है जो नीचे की तरफ है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो एक लिस्ट आ जाएगी जिसमें तरह-तरह की अंडरलाइन है। यहाँ पे डैश डैश वाली भी है जो रिक्त स्थान में यूज़ होती है, इसमें डबल वाली भी है जो आपके और भी कई जगह काम आती है, ठीक है, और लहरदार इस तरह से है। स्पेशल कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं इसमें। और इसमें कलर का ऑप्शन भी है, आप किसी स्पेशल कलर की अंडरलाइन लगाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कलर को सिलेक्ट करके लगा सकते हैं। ये हो गया बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन, ठीक है। अगला है स्ट्राइक थ्रो। कोई भी सेंटेंस अगर लिखा हुआ है और हमें उसको काटना है, जैसे मेरे को ये पहली लाइन जो है ये काटनी है, तो हम यहाँ से स्ट्राइक थ्रो से इसको काट सकते हैं। मतलब हमको कोई ऐसी लाइन, कोई ऐसा सेंटेंस या ऐसा पैराग्राफ जो हमको डॉक्यूमेंट में चाहिए भी सही और कटा हुआ भी दिखाना है कि ये यहाँ से हट गया है या फिर ये कटा हुआ है, ये इसको इंक्लूड ना करें, ऐसा करके किसी को करेक्शन करवाना है कोई डॉक्यूमेंट में, तो हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रेजेंट होता है, कोई भी सेंटेंस लिख के उसको काट देता है। क्योंकि आप पूछेंगे कि ये काटना क्यों ज़रूरत, काटने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, हम तो मिटा भी सकते हैं, कंप्यूटर में टाइप कर रहे हैं, कोई टाइपराइटर तो है नहीं। पर कई बार हमको ऐसा होता है कि सेंटेंस क्या काटा है वो भी दिखाना पड़ता है। किसी ने कोई हमको चेक करने के लिए दिया कोई डॉक्यूमेंट, तो हमको उसको बताना पड़ता है कि ये आपने सेंटेंस जो लिखा है ये गलत है, तो वो गलती दिखाने के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से स्ट्राइक थ्रो यूज़ होता है। अगला पॉइंट है इसमें सबस्क्रिप्ट। इसको हम काम में लेते हैं फॉर्मूले बनाने में। ये दो टाइप के सबस्क्रिप्ट हैं, एक में x के नीचे टू लगा हुआ है और एक में x के ऊपर घात की तरह ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये हमको केमिस्ट्री और मैथ्स के फॉर्मूले बनाने में हेल्प करता है। कैसे? जैसे हमको पानी का फॉर्मूला लिखना है H2O, पर आपने देखा होगा H2O ऐसे नहीं लिखा होता है, ये जो दो होता है वो थोड़ा सा छोटा सा बनके और नीचे की तरफ लगा हुआ होता है। वो चीज हम इस x से कर सकते हैं, ठीक है। ये क्लिक किया और ये H2O का फॉर्मूला बन गया। ऐसे ही CO2 और 2 जो है उसको सिलेक्ट करके ये x दबा दो तो आप छोटा सा इसको पालोगे यहाँ पे, ठीक है।
ऐसे ही गणित के फॉर्मूले होते हैं x square plus y square, और जो स्क्वायर होता है वो ऐसा नहीं होता है। इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल के साथ इसको भी सिलेक्ट किया और इस वाले टू को भी सिलेक्ट किया और एक साथ इनको हमने घात के रूप में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, अब देखो मेरा कर्सर जो है वो घात के साथ ही लगा हुआ है। अगर मैं कुछ नया भी टाइप करूंगा तो वो घात की तरह ऊपर ही चलता रहेगा। अगर मेरे को ये चीज़ बंद करनी है तो मेरे को स्विच की तरह यहाँ पे भी इसको बटन को वापस दबा के इसको बंद करना पड़ेगा। अब ये नॉर्मल टेक्स्ट में आया है। ठीक है, तो इस तरह से हम ये ऑप्शन यूज़ करते हैं। अगला ऑप्शन है इसमें अक्षर की स्टाइल। ठीक है, तो ये स्टाइल जो है वो हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। हम इस स्टाइल को यूज़ करके देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ बनी बनाई स्टाइल दे रखी है। हमको अगर डेकोरेटिव टेक्स्ट बनाना है तो हम यहाँ से सीधे सीधे इस स्टाइल को काम में लेके कुछ सजावटी टेक्स्ट बना सकते हैं। जैसे मैंने एक छोटी सी लाइन ली और उसमें ये स्टाइल लगा दी। इस तरह से हम इतनी तरह की स्टाइल हैं इनको काम में ले सकते हैं। अब इनकी आउटलाइन भी हम अलग से बता सकते हैं, किसी और कलर की देनी हो तो हम आउटलाइन को भी अलग कलर दे सकते हैं। इसमें शेडो लगाना हो तो हम अलग से शेडो भी लगा सकते हैं। हमको इसको ग्लो करवाना है यानी चमक देनी है, इसमें रिफ्लेक्शन यानी कि परछाई प्रतिबिंब देना है तो वो भी हम दे सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये स्टाइलें भी इसमें दे रखी हैं। ठीक है, 2007 वर्जन में ये आपको वर्ड आर्ट के अंदर वर्ड आर्ट के नाम से मिलता है। ठीक है, और ये इसमें ये एडवांस फीचर है जो कि 2007 वर्जन में आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा है हाईलाइटर। हाईलाइटर क्या होता है? किसी भी सेंटेंस को हम हाईलाइट करना चाहते हैं, ऐसा एक मार्कर पेन स्टेशनरी की दुकानों पे भी मिलता है जो किताब पे कोई इंपॉर्टेंट लाइन होने पर हम उस पर फेर दिया करते हैं जिससे वो अलग से चमकती हैं। ठीक है, तो वो हाईलाइटर हम यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी कलर का हाईलाइट पेन यूज़ करो, मतलब वो कलर सिलेक्ट कर लो तो वो सेंटेंस जो है आपने जो सिलेक्ट किया है वो हाईलाइट हो जाएगा। तो इस तरह से हाईलाइट पेन यूज़ करते हैं हम लोग। अब इसको वापस से अंडू कर देते हैं हम। यहाँ से नो कलर कर दोगे तो ये हाईलाइट पेन बंद हो जाएगा। ठीक है, अगला है टेक्स्ट में कलर करना, यानी फॉन्ट का कलर। यहाँ तो ये स्टाइल बनी बनाई थी और हमारे पास ये कलर थे, हमने यहाँ से सिलेक्ट कर लिए। हमको अपने ही न, तरह का कोई एक कलर ही भरना है, फॉन्ट की स्टाइल वगैरह हमको कोई चेंज नहीं करनी है, तब हम ये कलर वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे। ठीक है, तो जैसे इसको मैंने सिलेक्ट किया और मैं चाहता हूँ कि ये लाल कलर का बन जाए। तो ये मैंने इसको लाल कलर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अभी हमारी काली शाही चल रही थी, काली शाही का पेन यूज़ कर रहे थे हम, तो काला आ रहा था, ठीक है। अब हमने इसको कन्वर्ट कर दिया लाल में, तो लाल हो गया। चाहे जिस कलर में हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये था आज का टॉपिक फॉन्ट। आप कमेंट सेक्शन में जाके मेरे को बताइए कि हमारा ये टॉपिक आपको कैसा लगा और क्या आप फॉन्ट की फैमिली के बारे में पूरा एक लेक्चर चाहते हैं। आगे की क्लासों में हम आगे के सारे टॉपिक कवर करने वाले हैं, इसलिए हमसे जुड़े रहिए। Thank you.